हलो स्टूडेंट आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की जो मैस का सेकेंड चैप्टर है उसकी एक्सेसाइज 2.4 का क्वेशन नमर फर्स्ट करेंगे तो आहीं स्टार्ट करते है अपने इस वीडियो को तो क्वेशन हमारे पास है डिटर्माइन वीच अफ फॉलॉइंग पॉलिनोमियल्स है एक्स प्लस वन अफेक्टर बताएं कि निमली कि बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुणनखंड एक्स प्लस वन है हमें आप चार पॉलिनोमियल दे रखे हैं हमें यह बताना है कि जो यह एक प्लस वन हमें यह चेक करना है कि यह जो है पॉलिनोमियल यह इसका फैक्टर होगा यह नहीं होगा तो हम क्या करेंगे सबसे वहले इसका जीरो फाइंड कर लेते हैं एक्वल टू जीरो रखके ठीक है तो यहां पर एक्स की वैल्यू हमारे पास आजाएगी माइनस का वन त ठीक है तो हमारे पास जो पॉलिनोमियल दे रखा है उसको ओंने एफ एक्स ले लिया एक्स qb2 प्लस x goes वन यहां पर एक्स की वैल्यू हम क्या रखेंगे माइनिस का वन रखेंगे ठीक तो minus one का cube plus minus one का square plus minus one और यह plus का one अब minus one का cube करेंगे तो answer हमारा minus one में ही आएगा और minus one का square करेंगे तो plus में आ जाएगा और plus और minus minus one और यह plus का one अब इसको solve करूँगा तो minus से plus cancel हो जाएगा तो last में हमारे पास क्या बचा? 0 बचा ठीक है? तो x की value minus one पुट करने पे 0 आ रहा है तो यह जो होगा x plus one is a factor of polynomial fx equal to x cube plus x square plus x plus one तो इस polynomial का यह एक factor होगा ठीक है? अब second part देखते हैं अब second part में भी हमें बल्कुल same ही करना है तो हमारे पास x plus one दे रखा था तो इसको equal to zero रखके 0 x की value find कर लेंगे तो minus one आ गया ठीक है? तो इस polynomial में हम x की जगे पे minus one पुट करके देखेंगे ठीक है? तो हमारे पास f minus one value अगर पुट करेंगे तो minus one की power four plus minus one का cube plus minus one का square plus minus one और ये plus का one अब one की power four है minus one की power अगर हमारे पास even आती है तो answer हमेशा plus में आएगा तो plus one हो गया और आती है तो minus में आएगा तो minus का one फिर ये plus का one ये minus का one और ये plus का one तो ये तो cancel हो रहे हैं तो last one हमारे पास क्या बच रहा है? वन बच रहा है ठीक है? जो की equal to zero नहीं आ रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि जो x plus one है वो इसका factor नहीं होगा is not a factor of this polynomial ठीक है? तो इसका ये factor नहीं होगा अगला दिखते हैं next है third part x की power 4 plus 3x cube plus 3x square plus x plus one इसमें check करना है कि x plus one इसका factor होगा की नहीं होगा तो इसमें भी हम same करेंगे तो x की value हमने निकाली तो minus one तो रहेगी इसकी value ठीक है? अब इसमें put करेंगे x की value हम one put करेंगे तो क्या होगा? minus one का power 4 plus 3 minus one की power 3 plus 3 minus one का square plus minus one और plus का one ठीक है? तो इसको solve किया तो ये one हो जाएगा ये minus का 3, ये plus का 3, ये minus का one और ये plus का one 3 से 3 cancel होगिया, 1 से 1 cancel होगिया तो यहाँ पे भी one आ रहा है जो की equal to zero नहीं है तो ये जो x plus one है वो इसका factor नहीं होगा is not a factor ठीक है? तो इस polynomial का x plus one factor नहीं होगा अगला दिखते हैं 5th, 4th part है हमार पास ये दे रखे है polynomial, तो इसमें check करना है तो x plus one को equal to zero रखा तो x तो हमारा minus one हो जाएगा ठीक है? तो ये values में put करके देख लेते हैं, तो minus one की power three minus one का square two plus root two minus one plus root two minus one का cube करेंगे तो minus one आएगा ये भी minus one हो जाएगा ठीक है? और minus minus plus हो गया, two plus two root two और यहां पर last cut root two ठीक है? तो ये minus one और minus one minus two हो जाएगा plus two, root two को root two से करेंगे तो two root two हो जाएगा ये cancel out हो गया तो इसको solve करका है two root two, ये भी equal to zero नहीं आ रहा है तो x plus one is not a factor of given polynomial ठीक है? तो इस polynomial का ये भी factor नहीं होगा तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा Thank you